मुझे याद है जब मैंने पहला शो किया था उतरन मेनी नंदिश से मुलकात वहां पर हुई थी वो सफर को आज कम से कम पांच-छे साल से उपर हो चुक है और हमारी बांडिंग जो है यह कहाइं होती हैं कि यादा मैं वाली कहावत है कि दोनों भाइयों जैसे हैं और बौनों पंझाबी के सबकली सबस्तर ही कर्ता है संब मैं में पांज साथ में इसा अइसा होई नहीं सब्छीन सब्सक्राइब आज तो मैं यह कहना चाहूँगा कि पहले एम्दबाद एक्सप्रेस ती अब तो पूरी गुजरात खरील दी उसने पता जी यह कर गया रहा है बट आइम वेरी हपी फॉर हिम और वेरी बेस्ट कि जैसे वो एम्दबाद एक्सप्रेस को बहुत आगे तक लेके गया मैं चाहता हूँगी पूरी गुजरात को अब जो है वो बीसेल में जो है वो पॉपलर करें और बहुत आगे तक लेके जाए और बहुत सारा इंटर्टेन्मेंट हो आप कौन सी टीम में है देखिए अभी ये डिसाइड नहीं हूँगा और मैं खुलासा भी नहीं करूँगा बहुत इनिश्यल स्टेज पर है बाते जब फाइनल हो जाएंगी फिर मैं इसके बारे में आप सब को बताऊँगा कि देखिए बीसेल में तो काफी सारे दोस्तियार हो जाते हैं अपने साथ क्रिकेट अगें एंड अलग एंट्रेइनमेंट होता है जहां पर आपके आक्टर्स मिल जाए और हम मिल जाए साथ में तो वह उपने जाता है तो वहां थकावर मैंसुस नहीं होती है प्लस क्रिकेट तो क्या है वो बच्पन से आप आदमी खेलते हैं होते हो तो यू अल्विज इंजोए देट कि थोड़ा सा वक्त मिला था मुझे अपने लिए मैंने कि मैं भी थोड़ा सा फिट हो जाऊं विकॉज क्या वात है कि अगर आप रेगलर शूटिंग करते रहो तो बड़ा मुश्किल हो जाता है अपने अपने आपको थोड़ा सा फिट रखने के लिए बिकॉज आप रोज कम से कम 12-15 गंटे काम करते हो और उसमें टाइम निकालना बड़ा बड़ा हेक्टिक सा हो जाता है तो अभी बीच मुझे एक दो मीने फ्री मिले थे जहां पर मैंन हो कि वो हो जाए पिंगर्स क्रॉस्ट इंचालला हर किसी का अर्मान होता है कि वो बड़े पड़े पर आए और मेरा भी है अज़िए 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 अज़िए